सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. This is Directorate of Education GNCT of Delhi's worksheet, worksheet number 34, and it is only for class 7 students. It has taken from the subject Social Science History and we will learn and understand the chapter Devotional Paths of Divine in this worksheet. So students, आज की इस worksheet में हम फिर से एक बार devotional paths to of divine lesson को समझने की कोशिश करेंगे। यानी पिछली worksheet में जब हमने समझा था कि भक्ति के कौन-कौन से वेज हैं जो कि साउथ इंडिया से नॉर्थ इंडिया में पहुंचे, लोगों के बिलीफ्स, उनके विचार, उनके ओपिनियन, तो आज की इस worksheet में भी हम इसी बारे में ही कुछ बातचीत करेंगे, कुछ डिस्कशन करेंगे। So without wasting our time, let's start and understand with me. Nathpanthis, Siddhas and yogis, यानी पिछली worksheet में जैसे हमने द्वैतवाद, अद्वैतवाद के बारे में बात की थी, हमने शंकर के बिलीफ्स और उनके ओपिनियन की बात की थी, आज की इस worksheet में हम समझेंगे कि नॉर्दर्न इंडिया में जो नाथपंथीज थे, सिद्धास थे एंड योगीज थे, उनके क्या बिलीफ्स थे, उनके क्या ओपिनियंस थे धर्म के बारे में, रिलीजियन के बारे में, और जो उनका पाथ क्या था, डिवोशनल पाथ क्या था डिवाइन को पाने के लिए, ये सब के बारे में आज हम डिस्कशन करेंगे। तो place and period, North India around twelfth century, यानी इनका टाइम पीरियड और प्लेस कहाँ था, ये थे नॉर्थ इंडिया में बारहवीं शताब्दी के आसपास। ट्वेल्थ सेंचुरी का मतलब 1100 टू 1199। They criticize the ritual and other aspect of conventional religion and social order using simple logical arguments, यानी कि उन्होंने बहुत ही लॉजिकल आर्ग्यूमेंट्स का सहारा लेते हुए जो पुराने प्रचलित धर्म के जो भी काम होते थे या जो भी बनावटी चीजें होती थी जो कि धर्म की आड़ में पूरी की जाती थी या जो समाज की व्यवस्था बनी हुई थी, इसका उन्होंने बहुत ज़्यादा उनकी आलोचना की, क्रिटिसाइज किया उनको। They advocated renunciation of the world, यानी वो जो है संसार को छोड़ने की बात करते थे, संन्यास लेने की बात करते थे, उसको वो बहुत ज़्यादा मानते थे। To them the path of salvation lay in meditation On the formless ultimate reality and the realization of oneness with it, यानी उनके विचार में जो कि फॉर्मलेस का मतलब होता है निराकार, यानी भगवान का कोई आकार नहीं है, जो निराकार परम सत्य है उसी के बारे में सोचना, उसी के बारे में ही जो है जाप करते रहना और उसके साथ एक हो जाने की का जो एहसास है वही मोक्ष का मार्ग है। They advocated intense training of the mind and body through practice like yogasana, breathing exercise and meditation. उन्होंने जो योगासन, प्राणायाम और चिंतन मनन जैसे जो एक्टिविटीज़ हैं उनके माध्यम से अपने मन और बॉडी को, माइंड और बॉडी को जो है एक टफ जो है प्रैक्टिस देने की बात कही कि ताकि वो जो है इसको जो परम सत्य है उसको पा सकें। Their criticism of conventional religion created the ground for devotional religion to become a popular force in northern India. और जो उनके द्वारा इस तरह से आलोचना की गई, जो पीछे से प्रचलित धर्म की जो जैसे पहले लोग अपनाते थे, इनसे पहले लोग, उनकी उन्होंने जो आलोचना की उसने जो है आगे चलकर उत्तर भारत में एक एक नया तरीका भक्ति करने का बनाया, उसको जो है बहुत ज़्यादा सहारा दिया, समर्थन किया उस चीज़ का। The next topic is the saints of Maharashtra, यानी महाराष्ट्र के संत। और किस तरह से अभी हम नॉर्दर्न इंडिया का ही पढ़ रहे हैं, अब हम महाराष्ट्र की ओर चलते हैं कि महाराष्ट्र में जितने सेंट्स थे उनके क्या बिलीफ्स थे, उनके क्या ओपिनियन थे about the religion. Place and period, कौन सा प्लेस था? पंढरपुर, महाराष्ट्र। पंढरपुर महाराष्ट्र में अराउंड पीरियड कौन सा था? Around thirteenth to to seventeen centuries. That means thirteen century का मतलब 1200 टू 1299 एंड 17th century का मतलब 1600 टू 1699। उस समय के जो फेमस सेंट्स थे, संत थे, वो कौन थे? ध्यानेश्वर, या उनको हम ज्ञानेश्वर के नाम से भी जानते हैं, Saint Dnyaneshwar, Saint Namdev, Saint Eknath, Saint Tukaram, संत, और ये भी संत थी सखूबाई एंड चोखा मेला जी। ये उस समय के फेमस सेंट्स थे। अब डेटी यानी वो मानते किसको थे, किसकी वो पूजा करते थे? Lord Vithala, a form of Vishnu, यानी भगवान विठल को वो लोग मानते थे, जो कि विष्णु का ही, भगवान विष्णु का ही एक रूप है। सेंट्रल नोशन यानी उन सब के विचार क्या थे? Personal God resides in the heart of the all people, यानी उनका ये विचार था कि जो हमारे लॉर्ड हैं, हमारे जो भगवान हैं, वो हम सबके लोगों के हृदय में ही रहते हैं। Songs were written in the local language Marathi. जो भी उस समय के गीत लिखे गए, जो भी भजन लिखे गए, वो वहाँ की लोकल लैंग्वेज मराठी में लिखे गए। These saints poets rejected all forms of ritualism, outward display of pity and social differences based on the birth. देखिए, इन संतों ने क्या किया, इन संतों ने जो है, जो सभी प्रकार के पूजा से जुड़े हुए कर्मकांड होते हैं, रिचुअल्स होते हैं, ठीक है, और जो पवित्रता का लोग ढोंग रचाते हैं या जन्म पर आधारित जितने भी सोशल डिफरेंसेस थे, यानी जातिगत व्यवस्था उस समय बहुत थी, उन सबको इन्होंने अपोज किया, उन सबका इन्होंने विरोध किया। याद रखिएगा। They even rejected the idea of renunciation. Renunciation का मतलब होता है संसार को त्याग देना, संन्यासी बन जाना। तो उन्होंने इस आइडिया को भी रिजेक्ट किया and prefer to live with their families. और उन्होंने किस बात को प्रेफरेंस दी कि अपनी फैमिलीज के साथ रहते हुए earning their livelihood like any other person, और किसी आम आदमी की तरह अपनी जीवन यापन करते हुए, आमदनी कमाते हुए, while humbly serving fellow human beings in need, यानी जो जरूरतमंद लोग हैं उनकी सेवा करना। ये इनका प्रमुख विचार था कि हमें अपने परिवार के साथ रहते हुए एक आम इंसान की तरह अपनी आमदनी कमाते हुए जीवन जीते हुए जो दुखी लोग हैं, जिनको वास्तव वास्तव में जरूरत है, उनकी सेवा करना ही जो है भगवान को पाना है, भगवान की भक्ति करना है। A new humanist idea emerged as they insisted that bhakti lay in sharing others' pain. और देखिए उन्होंने जो है कि एक इससे क्या हुआ, एक नया मतलब नया आइडिया हुआ और उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि भक्ति किसमें है, दूसरों के दुख बांटने में है। As the famous Gujarati saint Narsi Mehta said, और देखिए इसमें एग्जाम्पल भी दे रखा है कि जैसे फेमस गुजराती संत थे नरसी मेहता, उन्होंने एक गीत भी लिखा था जो कि गांधी जी को बहुत ज़्यादा प्रिय भजन था, वो बहुत ज़्यादा इस भजन को पसंद करते थे। कौन सा भजन था? वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीर पराई जाने रे, पर दुखे उपकार करे तोए, पर दुखे उपकार करे तोए, मन अभिमान ना आने रे। वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीर पराई जाने रे। यानी they are Vaishnavas who understand the pain of others. यानी इस दुनिया में जो वही लोग सबसे बढ़िया लोग हैं जो कि दूसरों के दर्द को जानते हैं, दूसरों के पेन को जानते हैं। और ये उन्होंने अपने इस भजन में बहुत अच्छे से बताया कि दूसरों की पीर जानने वाले, पीर पराई का मतलब दूसरों के पेन्स को जानने वाले लोग बहुत भले लोग हैं और वही लोग सबसे अच्छे लोग हैं, वैष्णव जन हैं वो। Then devotion around Lord Vithala gave rise to the Warkari sector, Warkari Sampradaya, which lay emphasis on an annual pilgrimage, pilgrimage to Pandharpur. तो देखिए भगवान विट्ठल की आराधना ने एक वारकाई संप्रदाय को भी जन्म दिया जो कि पंढरपुर की वार्षिक तीर्थ यात्रा पर जोर देता है। मतलब यानी उन्होंने एक वारकाई संप्रदाय को जन्म दिया, क्यों वहाँ के लोग आप देखिएगा भगवान विट्ठल को बहुत मानते हैं। और ये भी एक नया पंथ निकला, एक नया विचार निकला, और जो कि किस बात पर जोर देता था कि हर साल पंढरपुर की यात्रा की जाए। ये भी भक्ति का एक तरीका है। The cult of Vithala emerged as a powerful mode of devotion and was very popular amongst the people. और, अ, जो ये विठल संप्रदाय था, ये जो वारकारी संप्रदाय था, ये भक्ति के शक्तिशाली रूप में इसका मतलब उदय हुआ, इमर्ज का मतलब उदय हुआ, और लोगों में ये चीज़ काफ़ी लोकप्रिय भी हुआ। Sakhubai was a woman. Sakhubai एक महिला थी जो कि इसी भगवान विट्ठल को मानने वाली थी और वो उनका भी नाम संतों में लिया जाता है। Then an activity for you. देखिए आपको क्या करना है, share your picture in the WhatsApp group of your class while doing yogasana and और प्राणायाम, ब्रीदिंग एक्सरसाइज। जैसे कि ऊपर हमने समझा जो नाथपंथी थे, सिद्धास थे एंड योगीज थे, वो भी किस बात में बिलीव करते थे, योगासन में, प्राणायाम में, जिससे कि आपकी माइंड एंड बॉडी को एक स्ट्रेंथ मिलती है। तो आपको भी ऐसे ही करते हुए अपनी एक पिक्चर अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करनी है और अपने सर या मैम को भेजनी है। Now time for question answers. लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है, पहले आप खुद से क्वेश्चन आंसर करने की, इनको सर्च करने की कोशिश कीजिए। अगर आपको नहीं समझ में आता तो आप वीडियो का अगला सेक्शन भी देखें और क्वेश्चन आंसर्स को देखें और अपने क्वेश्चन आंसर्स मैच करें, क्योंकि वो सिर्फ एक सजेशंस हैं। So the question number 1 is describe and belief, describe the beliefs and practices of Nathpanthi, Siddhas and Yogis. तो आपको नाथपंथी, सिद्धास और योगीज के बिलीफ्स और प्रैक्टिसेस के बारे में समझाना है। So answer is beliefs and practices of Nathpanthi, Siddhas and Yogis are criticism of ritual and other aspects of conventional religion. यानी कि जो, अ, रूढ़िवादी धर्म और उससे जुड़े हुए जो भी चीज़ें थी, रिचुअल्स थे, उनकी क्रिटिसिज्म करना, उनकी आलोचना करना, ये इनका विश्वास था, ये आलोचना करते थे उसकी। रिनंसिएशन ऑफ द वर्ल्ड यानी संसार का परित्याग करना, संन्यासी बन जाना। Intense training of mind and body through practices like yogasanas, breathing exercise and meditation, और अपने माइंड और बॉडी को टफ प्रैक्टिस देने के लिए, उसको टफ बनाने के लिए योगासन, ब्रीदिंग, ब्रीदिंग एक्सरसाइज और मेडिटेशन की ट्रेनिंग देना, ये इनके विचार थे। Then question number 2, where was an important center of Bhakti tradition in Maharashtra? यानी महाराष्ट्र में भक्ति का एक महत्वपूर्ण केंद्र कौन सा था? तो वो था पंढरपुर। Pandharpur was an important center of the Bhakti tradition in Maharashtra. Question number 3, how was the attitude of saints of Maharashtra towards caste? यानी महाराष्ट्र के संतों का कास्ट के प्रति क्या दृष्टिकोण था? Answer is these saint points rejected all forms of ritualism, outward display of piety and social differences based on the birth. यानी ये सारे के सारे संत जितने भी, अ, कर्मकांड होते थे, रिचुअल होते थे, या अपना, अ, पवित्रता का ढोंग रचाना, उसको दिखाना, और जितने भी बर्थ के ऊपर सोशल डिफरेंस, दैट मीन्स जाति सिस्टम जो था, उसका ये बहुत ज़्यादा अपोज करते थे, इन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया था, उसका विरोध किया था। Now the last question से name some important saints of Maharashtra. तो क्या नाम था उनका? फेमस सेंट्स आर ध्यानेश्वर और ज्ञानेश्वर, नामदेव जी, एकनाथ जी, तुकाराम जी, सखुबाई जी और चोखा मेला जी। So now that's all for this worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह आसानी से worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ ऑनलाइन ही सही पढ़ते जरूर रहिए। And if you want to defeat coronavirus then please wear a mask. और जब भी अवेलेबिलिटी ऑफ वैक्सीन हो, जब भी पॉसिबल हो, इसकी वैक्सीनेशन अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ थैंक यू वेरी मच।